हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स देखिए आज हम दो कलर में भूत ही प्यारा सा सुन्दर्शा बिल्कुल अलग तरीके का बहुत ही सिंपल करेके का डोर मैट बनाना बताऊंगी उसके लिए देखिए फ्रेंड्स मैंने ये दो कलर की पुरानी चुन्ने ले लिए उसकी मैंने एक-एक सेंटिमेटर चोड़ी पटियां काट ली है येलो कलर से भी और पर पल कलर से भी और यहां पर देखिए मैंने इसमें आठ नंबर की निडल्स का यूज किया है तो चलिए बनाना शिरू करते हैं उसके लिए देखिए हम यहां पर फंदे डालेंगे यहां पर देखिए इस तरह से एक नोट बनाया हमने इस तरह नोट बनाया और इसमें हम 20 फंदे डालेंगे दो, तेन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, शोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, बीस, देखिए यहां पर यह मैंने 20 फंदे डाल लिए हैं 20 फंदे डालने के बाद हम इस रो को बिल्कुल साथा रो लगाएंगे और देखिए इस रो को थोड़ा सा आराम से निकालेंगे जब इस तरह से हम फंदे डालते हैं तो फर्स्ट रो आराम से निकालते हैं देखिए इस तरह से फंदे डालने का सबसे आसान तरीका है बिल्णर भी इन फंदों को आसानी से डाल सकते हैं होती आसान तरीके के फंदे हैं ये इस तरह से देखिए हम इन फंदों को पूरी रो को बना लेंगे उल्टा उल्टा आप देखिए इसे उन से भी बना सकते हैं मैं इसे पुरानी चुन्नी से बनाऊंगी आपके पास अगर पुरानी चुन्नी है साड़ी है कोई वेस्ट पुराने कपड़े हैं आप उन से भी से बना सकते हैं तो देखिए इस तरह से हम फर्स्ट रो आराम से बनाते हैं कम्प्लेट करेंगे अगर इसे आप जल्दी में बनाएंगे तो आपके यहाँ पर्फंदे रूजो जाएंगे इसलिए इसे थोड़ा सा राम से बनाएं और इस तरह से इस पट्टे को थोड़ा सा टाइट करते हुए चले जाएंगे इस तरह से देखें बिल्कुल साधा रो लगाएंगे यहाँ पर देखें इस तरह से हमने फर्स्ट रो बना ले आप देखें इस पंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं पट्टे को अपनी तरफ कर लेंगे और यहाँ पर पूरी रो उल्टा उल्टा बुन लेंगे अगर आप इसे और बड़ा बनाना चाहते हैं तो इसमें फंदे जादा ले सकते हैं मैं इसे 20 फंदे से बनाऊंगे आप इसमें 2 के मल्टिपल में फंदे डाल सकते हैं जितना भी बड़ा बनाना चाहें उतने ही फंदे आप इसमें डाल सकते हैं देखे इस तरह से मैंने यहाँ पर एक रो इधर से और एक रो इधर से निकाल ले हैं लास्ट कपन देखे सीधा बनाएंगे इस तरह से देखे फिर से हम इस पंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं और यह पूरी रो भी उल्टा उल्टा बना लेंगे यहाँ पर देखे पूरी रो उल्टा उल्टा बनाएंगे इस पट्टी को साथ में इस तरह से लपेटते हुए बना लेंगे इस तरह से यह देखे इस तरह से फिर से हम यहाँ पर एक साधा रो लगाएंगे इस फंदे को देखे उतार लेंगे बनाएंगे नहीं पट्टी को अपनी तरफ कर लेंगे इस तरह से पूरी रो यह भी उल्टा उल्टा बना लेंगे यहाँ पर हमें चार रो उल्टे उल्टे निकाल लेंगे यह हमारी यहाँ पर देखे दो धारिया बन के आएंगे तो यहाँ पर हम चार रो लगाएंगे चार रो में हमारी दो धारिया बन के आएंगे यह देखे लास्ट का फंदा देखे हम सीधा बना लेंगे इस तरह से सीधा बनाएंगे आप देखे उल्टी साइड आ गए हैं उल्टी साइड से यहाँ पर फंदे चेंज करने हैं तो यहाँ पर देखे इस फंदे को उतार लेंगे दो तीन चार चार फंदे बनाएं चार फंदे बनाने के बाद हम यहाँ पर यल्लो कलर लगा लेंगे देखे इस तरह से यल्लो कलर लगाएंगे एक और इस पट्टी को देखे इसे इस तरह से क्रोज करवा लेंगे और इस को साथ में दबाते वें चलेगे दो तेन चार चार फंदे हमने यल्लो कलर से बनाएं और यहाँ पर देखे हम एक दो तेन चार चार फंदे पर पल कलर से बनाएं फिर चार फंदे यल्लो कलर से बनाएंगे एक दो तेन चार चार फंदे यल्लो कलर से बनाएं फिर चार फंदे पर पल कलर से बनाएं दो तेन और यह चार चार फंदे बनाएं इस तरह से ये देखे, आप इस फंदे को देखे, बनाएंगे नहीं, इस तरह से उतार लेंगे, और पट्टी को अपनी तरफ कर लेंगे जो फंदे जिस कलर से हैं सीध इस लाई में हमें उसी कलर से बनाना है, बंदो को इस तरह से देखे और देखे अब यलो पट्टी पीछे की तरफ परेंगे परपल पट्टी आगे की तरफ लेके आएंगे और यहाँ पर चार फंदे देखे इस पट्टी को हम थोड़ा से लूच छोड़ते जाएंगे इस तरह से थोड़ा थोड़ा लूच छोड़ेंगे इस तरह से और चार फंदे परपल से बनाएंगे फिर से पटी को पीछी की तरफ ले जाएंगे और येलो पटी को आगे की तरफ ले के आएंगे थोड़ा सा लूट छोड़ते वे इस तरह से देखे इतना लूट छोड़ेंगे हम यलो पट्टी पीछे करेंगे और पर्पल पट्टी आगे को लेके आएंगे इस तरह से चार फंदे पर्पल कलर से बनाएंगे लास्ट का फंदा सीधा बनाएंगे लास्ट का फंदा सीधा बनाने से देखिया इस तरह से पर उपर तरीके से किनारे बन कहाएगी और हमारा मैट होती सुदर बनेगा इस तरह से देखिए फिर चे हम उल्टे रोपे आगे हैं इस फंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं देखिए इस तरह से क्रोज करवाएंगे और यहां पर दो तेन चार चार फंदे फिर से यलो कलर के बनाएंगे एक दो तेन चार चार फंदे परपल बनाएंगे फिर चार फंदे यलो कलर से बनाएंगे चार फंदे परपल कलर से बनाएंगे इस तरह से देखिए अब देखिए इस पंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं पट्टे को आपनी तरफ कर लेंगे यहां पर जो फंदा जिस कलर से है उसी कलर से बनाते हुए इस पूरी रो को कम्प्लीट कर लेंगे देखिए इस तरह से क्रोज करवाने का ध्यान रखे आप पट्टी को क्रोज करवाते हुए आगे की तरफ लेके आएंगे और इस पट्टी को साथ में ऐसे टाइट करते देखिए इस तरह से पट्टी को फिर से पीछे की तरफ करेंगे और परपल पट्टी को आगे को लेके आएंगे थोड़ा से लू छोड़ते हुए देखिए इस तरह से इस तरह से आपका डिजाइन है वे इस तरह से खिचने लग जाएगा देखिए इस तरह से आप यलो पटी आगे की तरफ लेके आएंगे देखें फिर से देखें यलो पटी लास्ट का फंदा सीधा बनाएंगे इस तरह से देखें फिर से इस स्पंदे को उतारेंगे और याँ पर देखें देखें अब इस तरह से क्रोज करवाएंगे इसे आगे की तरफ लेके आएंगे और यलो वाले को निचे से उपर को लेके हैंगे इस तरह से देखें चार फंदे हम फिर से यलो कलर के बना लेंगे फिर से देखें इस तरह से इस पटे को अगे लेके आएंगे और चार फंदे परपल कलर से बना लेंगे इस पटे को देखें इस तरह से दबाते वे जाएंगे देखें इसे थोड़ा सा लू छोड़ते वे जाएं इस तरह से यहीं यहीं ऐसे देखें चार फंदे यलो कलर के बनाएंगे चार फंदे देखें फिर से और पल कलर के बनाएंगे इस तरह से देखें यह देखें इस तरह से हमारा डिजाइन बनके आएगा देखें फिर से हम सीधी सलाई में इस पंदे को उतार लेंगे सीधी सलाई में जो पंदे जिस कलर से उसी कलर से बनाते हैं इस तरह से देखें इस तरह से देखें हमारे यह यलो के एक दो ती तो यहां पर हमारी तीन धृर्या बनके आई है ये छे सलाइयों में बनके आई है इस तरह से ये हमारे देखिए इस तरह से ये डिब्बी वाला डिजह बनेगा ये हमारी डिब्बी की तरह देखिए बनके आएंगी अब देखिए हमें क्या करना है जहाँ पर हम परपल कलर से पूरी रो कम्प्लेट करेंगे इस पंदे को देखिए उतार लेंगे बनाएंगे नहीं पूरी रो उल्टा-उल्टा बना लेंगे और इस येलो पट्टी को देखिए यहाँ पर हम टाइट कर लेंगे हमें पूरी रो परपल कलर से बनानी है इस तरह से देखिए बन के आएगा फिर से देखिए इस पंदे को उतारेंगे बनाएंगे नहीं यहाँ पर देखिए पट्टी को अपनी तरफ कर लेंगे और यहाँ पर इस रो को भी ऐसे ही बना लेंगे पूरी रो परपल कलर से उल्टा-उल्टा बनाएंगे इस तरह से देखिए लास्ट का फंदा सीधा बनाएंगे देखिए इसी तरह एक रो इधर से और एक रो उधर से बना लेती हूँ उसके बाद आपको देखाऊंगे यह देखिए इस तरह से हमारा एक डिजैन बनके कंप्लेट है अब हम देखिए यहाँ पर दूसरा डिजैन डालना शुरू करेंगे तो उसके लिए देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे इस पंदे को उतारेंगे बनाएंगे ने दो, तीन, चार, चार फंदे बनाएं, चार फंदे हम यहां पर यलो पलर के बनाएंगे, तो इस पट्टी को आगे ले लेंगे, इसे इस तरह से क्रोश करवाते हैं, बनाएंगे देखें, दो, तीन, चार, फिर से चार फंदे परपल पलर के बनाएंगे, देखें, इस तरह से इस पट्टे को थोड़ा सल्लू छोड़ते वे जाएंगे 3, 4, 4 बनाए, फिर से देखें यलो कलर लगा लेंगे, यहां पर 1, 2, 3, 4, चार फंदे बनाए, फिर से 4 फंदे पर्पल कलर से बनाएंगे, 2, 3, 4, देखें, 3 और यह 4, इसी तरह से देखे सीड़ी सिलाई में जो फंदे जिसके लर्षे है उसी तरह से बनाते लिए हम इसे पंप्लेट करेंगे तो चलिए इस पंदे को देखे उतारेंगे बनाएंगे नहीं एक बार इस पंदे को बनाना है और एक बार ऐसे ही उतार लेना है ये देखे इस पट्टी को पीछे करेंगे यलो पट्टी आगे को लेके आएंगे नीचे की तरब से क्रोज करवाते वे तो देखे इस तरह से पुरीशे टाइट कर लेंगे और चार फन दे यलो कलर के बनाएंगे देखे इस तरह से फिर से इस पट्टी को आगे लेके आएंगे थोड़ा सा इस पट्टी को देखे ध्यान में रखे थोड़ा सा लू छोड़ते हो जाए इससे क्या है कि आपका इस तरह से प्रोपर डिजायमेर अगर आप इससे आप इसे दौरमेट में यूज कीजिए पूज आशन में यूज कीजिए टेबल मैट में यूजश कीजिए बहुत ही आसान तरिके गांब ब्रहुत ही सिंपल सा ड्रमेट डेजएन ये देखी इस तरह से बनाएंगे फिर से देखे पट्टी को लस्ट वाला फंदा सीधा बनाना है इस तरह से हमारा क्या है कि प्रोपर तरीके से डोर मैट बनके आएगा उल्टे स्लाई में हमें फिर से ऐसे ही बनाना है इस फंदे को उतार लेंगे 2, 3, 4 4 फंदे बनाए इस तरह से देखे 1, 2, 3, 4 4 फंदे यल्लो बनाए फिर 4 फंदे परपल कलर से बनाएंगे देखे इस चुन्ने की पट्टी को हलका सा लू छोड़ते वे जाए इस चीज का आपको ध्यान रखना है एक तो पट्टी को क्रोज करवाते वे आगे पिछे फंदो को जो बनाएंगे तो इसे क्रोज करवाते वे बनाएं और एक पट्टी को थोड़ा सा लू छोड़ते वे जाए इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो आपको मैट बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और बहुत ही प्यारा सा सुन्दर्शा आपका दोर मैट बनके आएगा इस तरह से देखें अगर आपको मेरी वीडियो बत प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच के कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको मेरा प्यारा सा जोर मैट कैसा लगा तो देखें इस पट्टी को पिछे करेंगे और येलो पट्टी आगे की तरफ लेके आएगे क्रोस करवाते हुए और यहाँ पर चार फंदे येलो कलर के बना लेंगे और इस पट पट्टी में हमें कहीं भी गाठ लगाने की जरूरत नहीं पड़ी इस तरह से पट्टी काटने की चुन्नी काटने की जिस तरह से बिना गाठ लगाए चुन्नी की कटिंग करने की वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखें वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं तो देख लेके आएंगे आप चार फंदे यालोग लख से बना लेंगे इस तरह देखिए, पट्टी को पट्टी को लेके आएंगे इस पट्टी को थोड़ा सालू छोड़ते वे जाएंगे लास्ट का फंदा सीधा बना लेगे तो चली डिजाइन डालने के बाद आपको दिखाती हूं